नमस्कार मैं हूं मिनाक्षी गुपता और आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइल लाइफ और स्वागत है आपका हमारे इस खास का रिक्रम देश के पॉपुलर रेसलर शुशील कुमार इन दिनों जेल में हैं और वो इन दिनों सलाखों की हवा खा रही है और ये भी कहा जा रहा है कि शुशील कुमार की इन दिनों राते जेल में रो रो कर कट रही हैं वो खाना भी नहीं खा रही है शुशिल कुमार वो नाम है जो इंटरनेशनल लेवल पर जाना पहचाना जाता था लेकिन इन दिनों वो जेल की सलाखों के पीछे है और ऐसे में अभी हाल ही में उनकी मा ने हाई कोट में यह याचिका दाखिल की थी की मीडिया ट्राइल पर उनके केस में रोक लगा दी जाए हलाकि यह बात और है कि सुप्रेम कोट ने उनकी मा की सियाचिका को खारिज कर दिया था लेकिन आपको बता दें कि सुशिल कुमार ने सागर धनकर के मामले में पूरी की पूरी स्टोरी मार्च के महीने में ही लिख ली थी तो सुशिल कुमार ने सागर धनकर के मामले को कैसे अंजाम दिया और कैसे यह पूरी स्टोरी लिखी गई हमारी इस रिपोर्ट में देखिए कहना है कि फरारी के दौरान सुशील ने पांच दिन भटिंडा में एक हनुमान अखाडे में बिताए थे जाज कर रहे अधिकारियों का कहना है कि जगड़े की कहानी को मार्च की महीने में ही लिखा गया था इस पूरी बारदात में अजय बक्करवाला और सोनु महल का नाम सा के उस साथ रहा पूलिसूतरों ने बताया कि विवादित फ्लेट को लेकर सागर और सशील के बीच विवाद चल रहा था सोनु भी उसी फ्लेट में रह रहा था मार्च में सोनु महल का जन्मदिन था और उस दिन सोनु ने अपनी गर्परην को भी वहां बोलाय हुआ था और सागर फ्लेट पर नहीं थे वहां सोनु का रसोया था सोनु जब घर पहुंचा तो उसे विवाद का पता चला उसने अजय को कॉल कर खूब धमकाया यहां तक उसके घर की महिलाओं की बेज़ती की और उसे गोली मारने की धमकी दी अजय सोनु से बदला लेने की चाहत करने लगा वो शुशील से कहता था कि सागर दूसरे पहलवानों की सामने उसे गाली देता है वहीं सोनु भी काला जठेडी की धमकी देकर उसे मारने की धमकी देता है अजय कहता है कि स्टेडियम में पहलवानों के भी सुशील की साथ गिर रही है चार मई को अजय के कहने पर ही सुशील ने शाम की समय सभी पहलवानों की ब्रीफिंग ली और उनको खूब धमकाया उसने सागर के दोस्त भगते को भी पीटा और उसका फोन चीन लिया सुशील ने अपने साथियों से रात को इखटा होने के लिए कहा इसके अलावा उसने असौदा ग्यैंक के बिज और चोटी प्रिंस दलाल और अन्यय यूबक रात को स्टेडियम पहुंचे बाद में सोनू अमित और सागर को स्टेडियम उठा ले आए बाद में सोनू अमित और सागर को बुरी तरह पीटा गया सूद्रों का कहना है कि उस समय जादतर पहलवान नशे की हालत में थे अज सागर मामले में नए नए लगातार खुलासे हो रही है दो बार का ओलम्पिक पदक विजेता पहलवान सुशील कुमार अब जेल में है पहलवान सागर के निधन का वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है उसमें सुशील रौड से सागर को बहरेमे से मारता हुआ सामने आई है वो है पुलिस की केस डाइडी की कहानी इस केस की डाइडी के मताबिक चार और पांच मैं की राज सुशील कुमार और उसके लोगों ने सबसे पहले सागर धनकर के दोस्त को उठाया उससे सागर का पता मिला फिर मॉडल टाउन गए वहां से सागर को उठा कर सागर के साथ मार पीट के एक नहीं बलकि कई वीडियो बनाये गए थे एक सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है तो कई पुलिस के पास है कुछ को फोरेंसिक जांच में सही पाया गया है सागर की रिपोर्ट से बड़ा खुलासा हुआ है उसके सिर से घुटने तक की चोटे है दिलिकी एक अदालट ने से फिशिलकुमार की पुलिस हिरासे शनिवार को चार दिन के लिए बढ़ा थी अदालत ने से पहले सुशी ताज के लिएHa distributed के छे दिन की पुलिस अरजी को मंझूरी देना अचित समझता हूं की साथ मादन के हिरासत मांगी थी ओरी कर दो दो के दोलें दोला कर दो खिकान current अइbon और झाल कि दोला को दोलेंगी थी परकी में दो कि घु gefallen और यह ज malware हुआ हुआ है बागी देश और दुनिया से जोड़ी ताजी तमाम अपडेट्स के लिए आप जुड़े रहें नेक्स नाइन लाइफ के साथ और अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक शेर और कमेंट जरूर करें साथ ही साथ हमारे चैनल नेक्स नाइन लाइफ को भी जरूर सबस्ट्राइब करें